हेलो एवरीवन, आज डेट है 12 August 2021 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। First news map based first question है आपका। आपको केन्या जो कंट्री है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से, उसकी बॉर्डर कौन-कौन से कंट्रीज़ के साथ में, कौन-कौन सी वाटर बॉडीज़ के साथ में केन्या अपनी बॉर्डर शेयर करता है, उसको लेकर के आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। और आपको ये पता होगा कि केन्या की जो कैपिटल है उसका नाम है नैरोबी, और नैरोबी में एक इम्पोर्टेंट हेडक्वार्टर है, उसके बारे में भी आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। सेकेंड न्यूज प्राइस फ्लोर को लेकर के हम डिस्कस करने वाले हैं। प्राइस फ्लोर देखो इकोनॉमी की एक इम्पोर्टेंट टर्म है। इस प्राइस फ्लोर को जब आप देखोगे, अगर हम इसको सिंपल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करें तो फ्लोर का मतलब होता है, आप अपने हाउस से इसको समझ सकते हैं कि जो फ्लोर वाला पार्ट होता है वो सबसे नीचे होता है। तो मतलब प्राइस में जो सबसे नीचे जो होता है वो होता है प्राइस फ्लोर। एग्जाम्पल के थ्रू हम समझने की कोशिश करें, मान लो एक प्रोडक्ट है वीट और उसको कुछ बायर करने वाले हैं, कुछ बाई करने वाले हैं और कुछ उसको सेल करने वाले हैं। तो सेल जो करते हैं उस प्रोडक्ट की एक लिमिट रखते हैं, एक प्राइस सेट करते हैं। मान लो जो सेलर हैं वो इसको बेचना चाहते हैं दो सौ रुपये पर किलो में और जो बायर हैं वो इसको ख़रीदना चाहते हैं सौ रुपये पर किलो में। अब देखो दोनों की जो प्राइस है उसमें कोई सिमिलरिटी नहीं है, इस तरीके से ये प्रोडक्ट कभी भी नहीं बिक पाएगा। अब दोनों क्या होते हैं कि जो बायर भी होते हैं और जो सेलर भी होते हैं। बायर बोलते हैं कि हम थोड़ा सा हमारा जो प्राइस है उसको बढ़ाते हैं, सेलर बोलते हैं कि हम थोड़ा सा हमारे प्राइस को नीचे करते हैं, और दोनों में एक इक्विलिब्रियम जो प्राइस होता है उसके ऊपर सेटलमेंट होता है। मान लो वो इक्विलिब्रियम जो प्राइस है वो होता है 150। तो एक तरीके से ये सेट हो गया कि बायर चाहते हैं कि 150 हम पे कर देंगे, सेलर बोलते हैं कि ठीक है 150 में हम सामान को बेच देंगे। लेकिन अब गवर्नमेंट का रोल आता है। गवर्नमेंट बोलती है कि किसी भी प्रोडक्ट के लिए गवर्नमेंट एक प्राइस डिसाइड करती है कि नहीं, इससे कम तो जो सेलर हैं उसको प्राइस में नहीं मिलना चाहिए। तो गवर्नमेंट है, मान लो वो वीट के लिए सेट करती है कि 150 तो बहुत कम हो गए, 170 या फिर 180, मान लो 180 गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि 180 तो वीट के लिए मिलने ही चाहिए। तो एक तरीके से ये डिमांड, डिमांड और सप्लाई का वो हो गया। जो सेलर हैं मान लो वो मानते हैं कि दो सौ रुपये, जो बायर हैं वो मानते हैं कि सौ रुपये, दोनों के बीच में इक्विलिब्रियम प्राइस सेट होता है 180 के ऊपर, सॉरी 150 के ऊपर। 150 के ऊपर दोनों डिसाइड करते हैं कि चलो इतने में हम बेच देंगे, इतने में हम खरीद लेंगे। लेकिन जो गवर्नमेंट है वो अपना प्राइस सेट करती है कि नहीं 180 से कम तो मिलना ही नहीं चाहिए, 180 मिनिमम प्राइस हो गया। तो ये जो 180 है ना, ये ही होता है फ्लोर प्राइस या फिर प्राइस फ्लोर।
प्रेजेंट टाइम में जो टेलीकॉम इंडस्ट्री है उसको लेकर के उसमें एक मेजर इशू चल रहा है कि प्राइस फ्लोर गवर्नमेंट को डिसाइड करना चाहिए, ताकि जो टेलीकॉम में जो एक तरीके से कंपटीशन ख़त्म हो जा होता जा रहा है, बहुत सारी जो टेलीकॉम अथॉरिटी, टेलीकॉम जो कंपनीज हैं वो बंद होती जा रही हैं, उसको लेकर के गवर्नमेंट को ये डिसीजन लेने की आवश्यकता है। तो ये होता है प्राइस फ्लोर, एक बेसिक फैक्ट्स को हमने देखा। अब The Hindu की जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है उनको देख लेते हैं। First news Kaziranga national park से लेकर के है। काजीरंगा नेशनल पार्क में पोचिंग को रोकने के लिए वहाँ पर सैटेलाइट फ़ोन्स को एस्टेब्लिश किया गया है। इसकी वजह से ये बोला जा रहा है कि पूरे इंडिया में पहला ऐसा नेशनल पार्क है जहाँ पर इस तरीके की सैटेलाइट फ़ोन्स को इंस्टॉल किया गया है और काजीरंगा जो नेशनल पार्क है उसको गार्ड किया जाएगा इसके थ्रू। तो ये इम्पोर्टेंट बात है कि देखो जब कोई प्रॉब्लम होती है तो उसका सॉल्यूशन ढूंढने की आवश्यकता होती है और इस तरीके से जो हम ज्योग्राफी वाले पार्ट के हिसाब से इम्पोर्टेंट हो जाता है। और काजीरंगा में जब ये नई सैटेलाइट फ़ोन्स को इंस्टॉल किया गया है तो उसकी वजह से काजीरंगा की जो लोकेशन, इसके जो स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। यहाँ पर आपको पता होगा कि वन हॉर्न जो राइनोसरोस है वहाँ की काफ़ी अच्छी पॉपुलेशन यहाँ पर पाई जाती है। यहाँ पे देखो पिक्चर में भी ये दिखा रखा है। नेक्स्ट न्यूज है, यहाँ देखो जो हमारा हिमालयन वाला रीजन है ना, वहाँ पर काफ़ी आपको फ्रेजिलिटी देखने को मिलेगी। मतलब बहुत सारे इस तरीके के इंसिडेंट देखने को मिल रहे हैं कि प्रेजेंट टाइम में काफ़ी बार हमने देखा होगा कि लैंडस्लिप की होने की वजह से हिमाचल में 60% वहाँ पर मिसिंग हो गई और 10 लोगों की जान चली गई। देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है, जो हिमालयन वाला रीजन है, उसकी फ्रेजिलिटी काफ़ी बढ़ाई जा रही है क्योंकि वहाँ पर कंस्ट्रक्शन, डैम कंस्ट्रक्शन, बहुत सारी रोड कंस्ट्रक्शन, रेलवे कंस्ट्रक्शन, ये सारे जो काम करने किए जा रहे हैं, इसकी वजह से जो उसकी फ्रेजिलिटी है वो ज़्यादा एक्टिव हो गई है और उसी कारण से ये जो केसेज हैं इस तरीके के वो समय समय पर देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज देखो, यहाँ पर एक बुक आने वाली है और इस बुक में जो हमारा पुलवामा अटैक हुआ, उसके बाद में बालाकोट जो हमने स्ट्राइक की, इसके बारे में एक उन्होंने रिविलेशन किए हैं कि मेजर क्या-क्या पॉइंट्स हुए, किस तरीके से वो अटैक हुआ और किस तरीके से ये प्रॉब्लम सामने आई। तो ये बुक अगर आप पढ़ेंगे तो इंटेलिजेंस के बारे में देखो, जिनको भी अवेयरनेस क्रिएट करनी है और जिनको भी इंटेलिजेंस में जो अवेयरनेस होनी चाहिए उसको लेकर के इंटरेस्ट है, तो वो आप जा कर के इस बुक में पढ़ सकते हो कि इंडिया और पाकिस्तान के जो रिलेशन है वो किस तरीके से समय के साथ में चेंज होते जा रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज है हमारी दिल्ली गवर्नमेंट को लेकर के। दिल्ली गवर्नमेंट ये चाहती है कि वहाँ की जो गवर्नमेंट स्कूल है ना, उनमें वर्ल्ड क्लास एजुकेशन दी जाए। वहाँ पर जो Delhi board of school education है वो इंटरनेशनल लेवल का कोलेब्रेशन कर रही है ताकि नॉलेज में वो पार्टनर बना सके इंटरनेशनल जो भी करिकुलम है, इंटरनेशनल जो भी स्ट्रेटजी फॉलो की जाती है एजुकेशन के लिए, उन सबको अडोप्ट करना चाहती है दिल्ली बोर्ड ऑफ गवर्नमेंट। अब इस कोलेब्रेशन के क्या बेनिफिट्स होंगे? हम टीचिंग को और लर्निंग को लेकर के जो अप्रोच है ग्लोबली लेवल पर, उसको हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो भी उसको अडोप्ट कर पाएगा। इसके अलावा जो आईबी प्रोफेशनल डेवलपमेंट के through educators are to undertake the workshop to help in their own professional goals and development. With access to IB program resource center, teachers will gain assessment best practices across IB program. इसमें क्या होगा कि जो यहाँ के हमारे टीचर्स हैं उनको ट्रेनिंग दी जा सकेगी इंटरनेशनल कोलैबोरेशन के तहत। इससे क्या होगा कि हमारी जो एजुकेशन लेवल है, स्पेशली दिल्ली में जो गवर्नमेंट है वो ये चाहती है कि वहाँ की जो एजुकेशन हो वो स्किल बेस्ड हो। हम जो ना सिर्फ करिकुलम के ऊपर फोकस करें बल्कि एक अच्छे तरीके से उसको समझने की भी कोशिश करें। मतलब पढ़ने से ज़्यादा उसको लाइफ में उतारने से, लाइफ में इम्प्लीमेंट करने पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है, काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है कि किस तरीके से जो हम वर्ल्ड में बेस्ट प्रैक्टिसेज हैं उनको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं हमारी कंट्री में एजुकेशन लेवल को हायर लेवल तक ले जाने के लिए। नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, एक सेकेंड, देखो तमिलनाडु और जो कर्नाटका है उसके बीच में कावेरी रिवर जो है उसके वाटर को लेकर के मेजर इश्यू चलते रहते हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 260 जो है, 262 जो है वो सेंटर को या पार्लियामेंट को ये पावर देता है कि वो किसी भी रिवर के ऊपर अगर डिस्प्यूट है तो उसके लिए ट्रिब्यूनल बना सकता है। तो तमिलनाडु जो है वो एनजीटी का एक ऑर्डर आया था मेकेदातु प्रोजेक्ट को लेकर के। मेकेदातु प्रोजेक्ट जो है वो कर्नाटका के द्वारा डेवलप किया जा रहा है कावेरी रिवर के ऊपर, ताकि इसके पानी को स्टोर करके जो बेंगलोर वाला रीजन है, वाटर स्केर्सिटी वाला रीजन है, वहाँ पर वाटर की अवेलेबिलिटी, अवेलेबिलिटी को निश्चित किया जा सके। अब इसी को लेकर के एनजीटी ने जो ऑर्डर दिया उसको लेकर के तमिलनाडु जो है वो सुप्रीम कोर्ट जाने वाला है। सुप्रीम कोर्ट में जाकर के तमिलनाडु चाहता है कि जो भी कावेरी रिवर का वाटर डिस्प्यूट है उसको इक्वलिटी सोल्व किया जाए। ऐसे नहीं है कि कोई स्टेट जो है उसके वाटर को ज़्यादा कंज्यूम करे और कोई स्टेट जो है उसके वाटर को कम कंज्यूम करे। तो इक्वलिटी को मेंटेन करने के लिए वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ गए हैं। आप देखते हैं सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन आता है। देखो इस तरीके का जो वाटर स्केर्सिटी डिस्प्यूट है वो आपको हमारे इंडिया में इस समय काफ़ी देखने को मिलेगा। इससे एक बात पता चलती है कि प्रेजेंट टाइम में जो वाटर की अवेलेबिलिटी है ना वो काफ़ी कम होती जा रही है, और जब वाटर की अवेलेबिलिटी कम होती है तो इसकी वजह से क्या प्रॉब्लम होती है, संघर्ष होता है, कन्फ्लिक्ट होता है। तो जो रिसोर्सेज हैं उनको हमें सेव करने की आवश्यकता है ताकि आने वाले समय में जो रिसोर्सेज को लेकर के जो कन्फ्लिक्ट है वो ज़्यादा देखने को ना मिले। सभी को उनके राइट्स सिक्योर हों और सभी को इक्वलिटी में सभी रिसोर्सेज के पार्ट अवेलेबल हो सके। नेक्स्ट न्यूज, यह देखिए एडिटोरियल पेज पर डाटा आए हैं ओलंपिक्स को लेकर के, और इसमें ये बताया गया है कि हमारे यहाँ पर किस तरीके से जो अभी टोक्यो ओलंपिक्स हुए उसमें कौन से कंट्री को कितने मेडल हासिल हुए। तो इसमें ये बताया गया है कि जो इकोनॉमी की जो साइज है ना वो स्ट्रोंगली लिंक्ड करता है किसी भी कंट्री के परफॉर्मेंस को लेकर के। लेकिन अगर हम जनरल वे में बात करें तो ऐसा नहीं है कि सभी कंट्रीज़ ने उन्हीं ने मेडल हासिल किया है जिनकी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा वास्ट है। कुछ यहाँ पर एक्सेप्शन भी हैं जैसे केन्या, इथियोपिया एंड यूक्रेन, ये कुछ एक्सेप्शन है कि इनकी इकोनॉमी का जो साइज है उतना बड़ा नहीं था, लेकिन फिर भी इन्होंने काफ़ी शानदार तरीके से मेडल हासिल किए। अगर टॉप टेन कंट्रीज़ की बात करें तो मेडल्स के जो 54% है, मतलब टोटल मेडल जो मिले उसका 54% जो है वो टोटल टॉप टेन कंट्रीज ने ही हासिल कर लिए। ओके, तो यहाँ पर अलग-अलग ग्राफ दे रखे हैं और यहाँ पर बता रखा है कि पॉपुलेशन का अगर हम कंपैरिजन करें तो उसका कोई अर्थ नहीं होता है, कोई इसमें देखो सिग्निफिकेंस नहीं होता है कि जिस कंट्री की पॉपुलेशन ज़्यादा है वहीं पर मेडल ज़्यादा मिलेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। इकोनॉमी साइज का भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। ओके, और यहाँ पर देखो इको जो इनकम लेवल्स का आधार बता रखा है, the chart plots the number of medals won by countries classified according to their income levels in the Olympic Games between 1992 and 2021। High income countries such as the US, Australia and Great Britain won more medals than countries with their economic income levels. मतलब जिनका, जिनका इनकम ज़्यादा है उनको ज़्यादा मेडल मिले हैं। क्यों मिले हैं? क्योंकि देखो वो ट्रेनिंग में ज़्यादा अच्छा खर्च कर पाते हैं और जब जितना ट्रेनिंग में आप अपना पसीना बहाओगे उतना ज़्यादा रिजल्ट सामने निकल करके आएगा। यहाँ पर एस डी आई, ठीक है, उसका कंपैरिजन किया गया है। The chart plots the difference between the average medals won by a country between 1992 2004 and 2008 to 2021 against the percentage change in S D I in their period. मतलब एस डी आई में जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है उसमें जितना चेंज हुआ उससे ज़्यादा उस चेंज के अकॉर्डिंग ही जो मेडल की जो संख्या है वो भी देखने को मिली। तो ये यहाँ पर कंपैरिजन किया गया है कि किस कंट्री को कितने ज़्यादा मेडल मिले हैं। नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, देखो बहुत सारी जो हमारी एक तरीके से, एक सेकेंड, हमारी मिनिस्ट्री ने पहली बार ये माना है कि कोविड की सेकेंड वेव के दौरान बहुत सारी डेथ हुई जिसमें ऑक्सीजन की कमी की वजह से डेथ सामने आई। हालांकि जो मिनिस्ट्री है उन्होंने इस पॉइंट्स के बारे में अभी हमारी पार्लियामेंट में स्टेटमेंट दिया था कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से किसी की भी डेथ नहीं हुई, लेकिन दोबारा से जब इसको ओवरव्यू करने के लिए बोला गया तो यूनि-, यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने राज्यसभा में बोला कि हमें जो आंध्र प्रदेश हमारा स्टेट है वहाँ से कुछ ऐसे केसेस सामने आए थे जहाँ पर ये बोला गया था कि कोविड नाइन्टीन में ऑक्सीजन सप्लाई कम होने की वजह से उनकी डेथ होगी। हालांकि जितनी भी डेथ हुई उसमें ज़्यादा अदर स्टेट से जो भी स्टेटमेंट आई, जो भी रिजल्ट आई, उनके बारे में उन्होंने नहीं बोला, सिर्फ आंध्र प्रदेश का जो एग्जाम्पल है उसी के ऊपर उन्होंने रिलाई करने की कोशिश की है। नेक्स्ट न्यूज देखो, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि जो भी कंज्यूमर डिस्प्यूट पैनल्स हैं वहाँ पर जो वैकेंसीज है ना उनको भरने की आवश्यकता है, क्योंकि कंज्यूमर के जो राइट्स हैं उनको प्रोटेक्शन करने के लिए ही आपने इन पैनल्स को बनाया था, और जब इनमें वैकेंसीज ही हैं तो मतलब क्या है फिर इन पैनल को बनाने का, क्योंकि जो कंज्यूमर एक्ट है अगर आप उसको लीगलाइज करने की कोशिश नहीं कर रहे, उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश नहीं कर रहे, और इम्प्लीमेंट जब होगा जब वहाँ पर जो वैकेंसीज हैं वो फिल होंगी, क्या फिर ऐसा कुछ मुहूर्त आएगा क्या, कोई कुछ ऐसा स्पेशल पॉइंट आएगा जब जाकर के आप स्टेप उठाओगे और इस तरीके की प्रॉब्लम्स को फिल करने की कोशिश करोगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने आठ सप्ताह का टाइम दे दिया है गवर्नमेंट को, सेंटर को, कि आप इन वैकेंसीज को फिल कीजिए, क्योंकि कंज्यूमर जो एक्ट है उसके अकॉर्डिंग हमें वर्क करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट न्यूज, कॉन्फेडरेशन ऑफ, यहाँ देखिए, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री का जो एनुअल सेशन है उसको हमारे प्राइम मिनिस्टर एड्रेस कर रहे थे। उसमें उन्होंने बोला कि जो इकोनॉमिक ग्रोथ है ना हमारे कंट्री में वो is picking up pace again and the domestic industry should should take advantage of the environment that has been created for development. इसमें सीआईआई की एनुअल मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं कि कोविड की वजह से जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो डाउन चली गई थी, दोबारा से हम ये देख रहे हैं कि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ कंट्री में देखने को मिल रही है। इसके अलावा जो हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उसमें भी डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है और उसमें रेगुलर जो डेवलपमेंट का पेस है वो रेगुलर बना रहे, इसके लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा वर्क करने की आवश्यकता है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो हमारी इंडस्ट्री है उसके लिए भी बोला कि आप जो हमारे रिस्क टेकिंग जो पावर है उसको और ज़्यादा बढ़ाइए, और ज़्यादा आपके ऊपर एक बिग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उनको आप कंप्लीट कर पाएंगे, इसके लिए आपको रिस्क टेकिंग पावर को बढ़ाना होगा। आत्मनिर्भर भारत की जो सक्सेस है वो हमारी इंडस्ट्रीज़ के ऊपर ही रिलाई करती है, तो इंडस्ट्रीज को रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ज़्यादा पैसा खर्च करना चाहिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा खुद जब प्रोड्यूस करेंगे हर प्रोडक्ट को तभी सेल्फ रिलायंट इंडिया बन पाएगा। ओके, नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, देखो एक जो न्यूज़ है उसको लेकर के आप देख लीजिए कि बहुत सारी जो पार्टीज़ है ना वो कोशिश कर रही हैं कि कास्ट बेस्ड सेंसस जो है वो क्रिएट हो सके, मतलब कास्ट के आधार पर सेंसस हो। और इसको लेकर के जो बीजेटी है उसने भी ऐसा बोल दिया है कि कास्ट बेस्ड सेंसस क्रिएट हो, और जो 50% का इंदिरा इंदिरा साहनी केस में जो 50% की कैप लगाई गई थी रिजर्वेशन को लेकर के, उसको भी एक्सटेंड करने की आवश्यकता है।
नेक्स्ट न्यूज, डब्ल्यू एच ओ का डिसीजन जो कोवैक्सीन को लेकर के वो सितंबर में होगा कि इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन के इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन इसको मिलता है या नहीं मिलता है। नेक्स्ट न्यूज, यहाँ देखिए फॉरेन पेज से न्यूज है। देखो चाइना जो है वो अपना first mixed vaccine trial delta variant को लेकर के उसने अप्रूव कर दिया है और इसमें जो चाइना के जो ड्रग रेगुलेटर हैं वो कंट्री की फर्स्ट मिक्स्ड वैक्सीन ट्रायल को लेकर के अप्रूवल मिल गया है। इसमें जो कंपनी है वो स्टडी करेगी डेल्टा वेरिएंट को लेकर के जो कंसर्न है, जो रेज हो रहे हैं उन सबको लेकर के। इस ट्रायल में कंबाइन किया जाएगा दो वैक्सीन को, एक तो चाइना की जो सिनोवैक के द्वारा बनाई गई इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, उसके अलावा उसमें जो दूसरी वैक्सीन होगी वो डीएनए बेस्ड होगी जिसको यूएस फार्मास्यूटिकल कंपनी इनो इनोवियो के द्वारा बनाया गया है। अब देखो हमारे इंडिया में देखो वो तो बाई फॉल्ट ऐसा हुआ था कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन को दो एटीन ऐसे पेशेंट जिनको ये वैक्सीन दोनों दी गई, फर्स्ट डोज कोविशील्ड की, सेकेंड डोज कोवैक्सीन की, तो उसमें देखे बाद में जब उनका उनकी बारे में जांच की गई, एग्जामिन किया गया तो बेटर रिजल्ट निकल करके आई। जो एंटीबॉडीज़ हैं वो बहुत शानदार उनकी बॉडी में बनी। तो इससे जो अदर कंट्रीज़ हैं वो भी रिलाई कर रही हैं, क्योंकि इससे मेजर प्रॉब्लम ये होगा कि वैक्सीन की, मान लो आप एक ही वैक्सीन को दोनों डोज देने की कोशिश कर रहे हो तो अगर उस वैक्सीन की डोज की कमी हो तो हम क्या होएगा, प्रॉब्लम होएगी, और जब वैक्सीन की जो डोज आएगी तभी हम दोबारा से वैक्सीनेशन की सेकेंड डोज ले पाएंगे। लेकिन अगर हम मिक्सिंग करके जो भी अगर इनके बेटर रिजल्ट निकल करके आते हैं तो वैक्सीन की जो कमी है ये मेजर प्रॉब्लम को अच्छे से सोल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट न्यूज, यूएस के इंटेलिजेंस ने ये बोला है कि 90 डेज में काबुल के ऊपर भी तालिबान अपनी पावर गेन कर लेगा। अगर कम इस समय देखें तो लगभग अफगानिस्तान का जो 65% है वो लगभग तालिबान के अंडर आ गया है। 11 ऐसी सिटीज हैं जहां पर फाइटिंग चल रही है और 8 ऐसी प्रोविंशियल कैपिटल सिटीज हैं उनको तालिबान ने अपने अंडर कर लिया है। रेगुलर तालिबान कोशिश कर रहा है कि 1996 से 2001 का जो टाइम पीरियड था जिस समय तालिबान के अंडर सारी पावर आती थी अफगानिस्तान की, उसी तरीके का रूल एंड रेगुलेशन दोबारा से बनाया जाए। नेक्स्ट न्यूज, इस साल के दिसंबर में जो यूएस के प्रेसिडेंट मिस्टर बाइडेन हैं वो डेमोक्रेसी समिट को होस्ट करेंगे। अब ये सेकंड समिट होगी और इसमें डिसीजन लिया जाएगा कि कैसे पूरे वर्ल्ड लेवल पर जो यूएस कंट्री है वो डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने के लिए वर्क करेगा। अब इसमें तीन थीम्स के ऊपर ध्यान दिया जाएगा, specially defending against authoritarianism, fighting corruption and promoting respect for human rights. इसके अलावा इस समिट में जो लोग शामिल होंगे वो हेड्स ऑफ स्टेट होंगे, सिविल सोसाइटी के लोग होंगे, फिलेंथ्रोपिस्ट होंगे एंड द प्राइवेट सेक्टर, ये सब मिलकर के इस डेमोक्रेसी समिट में पार्टिसिपेट करेंगे और इन सारे पॉइंट्स के ऊपर, इन तीन थीम्स के ऊपर डिस्कस किया जाएगा। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.